घर में इन तीन जगहे पर मोर पंख लगाने से कई गुना पैसे की आमदनी बढ़ जाती है, नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल आश्ट्रो सच पर स्वागत है, दोस्तों सनातन हिंदू धर्म के प्राचीन पुराणों और शास्त्रों में पक्षियों पक्षियों के पंखों को घर में रखना भी बहुत शुब होता है। शुब संकेत भी प्राप्थ हो सकते हैं। शुब से पहला है मोरपंख दोस्तों, मोरपंख के वास्तु शास्त्र और जोतिश शास्त्र में कई महत्वपून उपाय बताये गए हैं। वास्तु शास्त्र के अनुसार मोरपंख घर में शान्ती और सुख सम्रिध्धी के लिए बहुत ही उप्योगी वस्तु है, इसे शास्त्रों में एक प्रकार का यंत्र ही कहा गया है, जो धन. संपत्ती को आकर्षित करता है. यदि मोरपंख को घर में सही दिशा और सही स्थान पर रखते हैं, तो इससे घर में धन का आगमन होता है, संचित धन में कई गुना अधिक व्रिध्धी होती है. मोरपंख को घर में रखने से पैसे की आवक कई गुना बढ़ जाती है, इसके लिए आपको केवल तीन मोरपंख लेने हैं, और उससे जुड़े महत्वपूर्ण वास्तु उपाय करने हैं, जिसके बारे में आज हम आपको बताएंगे, इसलिए इस महत्वपूर्ण जानका को आप पूरा जरूर सुने सबसे, हम जानते हैं कि मोर और मोर के पंख का हमारे धार्मिक शास्त्रों में क्या महत्व बताया गया है, धार्मिक ग्रंथों के अनुसार मोरपंख एक चमतकारिक यंत्र होता है, और इसका प्रयोग तांतरिक क्रियाओं में भी किया जाता है, प्राचीन युग से ही मोर पंख को तांतरिक साधनाओं में महत्व पूर्ण माना गया है, साथ ही जोतिश शास्त्र में भी मोर पंख को बहुत ही महत्व दिया गया है, इसके साथ ही पुरानों, में भी मोर पंख से जुड़े उपायों का वर्नन मिलता है, आयुर्वेद मे प्राचीन युग में संध्या नाम का एक असुर हुआ करता था। वह बहुत ही शक्तिशाली और बड़ा तपस्वी था गुरु शुक्राचार्य से विद्या प्राप्त करके संध्या नाम का असुर देवताओं को अपना शत्रु मानने लगा था। पंखों में विराजित हो गए जिससे मोर बहुत ही अधिक शक्तिशाली बन गया और विशाल का रूप धारन। करके उस मोर ने संध्या असुर पर आक्रमन कर दिया इस युद्ध में संध्या असुर का वध हो गया और देवताओं को उनका आधिपत्य फिर से प्राप्त हुआ सभी देवताओं ने मोर की प्रशंसा की और उसे भी पूजनिय होने का वर्दान दे दिया तभी से मोर को ब बलकि भगवान श्री कृष्ण भी मोर की प्रशंसा करते हैं, भगवान श्री कृष्ण ने मोर की श्रेष्थता का वर्णन किया है, और उन्होंने मोर के पंख को अपने मुकुट में धारन करके मोर के श्रेष्थ होने का प्रमान भी दिया है, मोर पंख के बिना भगवान श् प्राचीन लोग मोर पंख की अध्भुत शक्ती के बारे में जानते थे, इसलिए सभी धर्मों के ग्रंथों में मोर को महत्वपून स्थान दिया गया है, हिंदू धर्म में मोर को धन की देवी मा लक्षमी विद्या की देवी सरस्वती भगवान श्री गनेश हनुमान जी सम्रिध्धी और संपन्ता की देवी माना जाता है, मोर पंख का प्रयोग करके मा लक्षमी को प्रसन्न किया जा सकता है और सुख संपन्ता को प्राप्त किया जा सकता है। यदि मोर पंख के साथ आप अपने घर में बांसुरी रखते हैं, तो इससे परिवार में प्रेम और सोहार्द बना रहता है दोस्तों हमारा घर एक मंदिर की तरह होता है अगर इसमें रहने वाले सदस्य रोज आपस में जगड़ा करने लगे तो यह मंदिर कम युद्ध का मैदान अधिक लगने लगता है घर में कलेश और जगड़े होने के कई कारण हो सकते हैं लेकिन सबसे बड़ा कारण होता है घर में नकारात्मक उर्जा का प्रवेश करना लेकिन हमारे घर में यह नकारात्मक उर्जा आखिर कहां से प्रवेश करती है और इस नकारात्मक उर्जा को दूर करने के लिए कौन से उपाय करने चाहिए वास्तु शास्त्र के अनुसार प्रत्येक घ इन वस्तूओं के बिना हमारा घर चल नहीं पाता है, इन वस्तूओं को तो हम घर से बाहर नहीं निकाल सकते हैं, लेकिन उस नकारात्मक उर्जा को अवश्य बाहर निकाल सकते हैं, इसके लिए हमें मोर पंख का प्रयोग करना चाहिए, इसके लिए मोर के पंखों को आप इससे आपके घर की जितनी नकारात्मक उर्जा है वह आपके घर से बाहर हो जाएगी यदि रोज सुभ़ पूजा के बाद आप ऐसा करते हैं तो आपके घर की सारी नकारात्मक उर्जा घर से बाहर चली जाएगी और आपके घर में सुक शांती बनी रहेगी इसी बात को ध्य आज हम आपको बताएंगे कि घर में वो कौन सी तीन जगह है, जहां पर आपको मोरपंख जरूर रखना चाहिए और इन जगहों पर अगर आप मोरपंख रख देते हैं, तो आपके घर में भी सबसे अधिक सकारात्मक उर्जा बनी रहेंगी. सबसे पहली बात घर से नकारात्मक उर्जा को दूर करने के लिए अगर घर में नकारात्मक उर्जा है और परिवार के सदस्यों की तरक्की में अर्चने निर्मान हो रही है, तो आप अपने मुख्यद्वार के उपर गणेश जी की प्रतिमा रखें और प्रतिमा की दोनों औ और मोरपंख अवश्य रखें इससे आप। पिर इसे ऐसे स्थान पर रख दें जहांपर ये किसी को दिखाई न दें इससे ग्रह शांत होने में मदद मिलती है, तीसरी बात बुरी। नजर से बचने के लिए अगर घर के किसी सदस्य अथवा बालक को बुरी नजर लगी है या उस पर किसी की बुरी नजर का प्रभाव पड़ा है, तो सोते समय उस व्यक्ति के तकिये के नीचे मोर पंक रखे और दूसरे दिन इसे किसी बहते जल में अथवा को वेमे डाल दें इससे बुरी नजर उतर जाती है चौथी बात पढ़ाई में मन नहीं लगता है अगर घर के विद्यार्थियों का पढ़ाई में मन नहीं लगता है उनकी याददाश्ट कमजोर है पढ़ाई करते समय बार-बार नींद आती है तो विद्यार्थियों को मा सरस्वती के सामने मोरपंख रखकर दूसरे दिन उस मोरपंख को अपनी किताबों में रखना चाहिए इससे विद्यार्थियों में एकागरता बढ़ेगी और मा सरस्वती की क्रिपा बनी रहेगी पाँचवा उपाय दुष्ट शत्रूँ से छुटकारा पाने के लिए अगर कोई शत्रू जानबूच कर आपको परेशान कर रहा है और बार बार आपको नुकसान पहुचाने का प्रयास करता है तो मंगलवार के दिन हनुमान जी के मस्तक का सिंदूर मोरपंख पर लगाएं और सुबह के समय बिना नहाए ही इसे बहते हुए जल प्रवाह में अथ चित्फल प्राप्ट नहीं होता है सर्दियों में बार बार रुकावट आ रही है तो आप राधा कृष्ण के मंदिर में जाकर भगवान श्री कृष्ण को मोरपंख चड़ाए अथवा घर में ही श्री कृष्ण की मूर्ती पर मोरपंख लगाएं और अपनी इच्छा उनक सामने प्रकट करें सात्वी बात अगर पती पतनी के बीच तनाव हो अगर घर के अंदर क्लेश है पती पतनी के बीच बार बार जगड़े होते हैं आपसी प्रेम कम होने लगा है तो उनके बेडरूम में दक्षिन पूर्व की दिशा में मोरपंख रख देना चाहिए इससे दोनों के बीच में प्रेम बढ़ेगा और आपसी मनमुटाफ कम होगा अथवा उपाय धन में वृद्धी के लिए अगर धन की कमी है अचानक धन खर्च हो जाता है तो घर में तिजोरी अवश्य बनाए तिजोरी रखते समय ध्यान रहे तिजोरी को पश्चिन की दिवार पर सटा कर रखें और उसका मुख पूर्व दिशा की ओर हो इससे देवराज की कृपा दृष्टी बनी रहेगी साथ ही मा लक्षमी की पूजा में मोरपंख रख कर उसे तिजोरी में पर कंधे की उचाई पर दो मोर पंख शुकल पक्ष में लगाएं जल्दी ही धन प्राप्ती के नए अफसर प्राप्त होने लगेंगे नोवा उपाय आप किसी भी शुब दिन मोर का एक पंख लेकर घर के किसी ऐसे स्थान पर रखें जहां पर आने जाने वाले लोगों की नजर सबसे ज्यादा पड़ती है असल में मोर का पंख नकाराक मक उर्जा को अवशोशित करता है इसलिए आपको इसको ऐसे स्थान पर लगाना चाहिए जहां ये सभी को नजर आए मोर के पंख का ये उपाय न सिर्फ आपको बलकी आपके घर के सदस्यों के जीवन में भी सुख और समरिध्धी जरूर लेकर आएगा अब जानते हैं कबूतर के पंख के बारे में दोस्तों अगर कबूतर आपके घर में पंख छोड़ देता है तो इसे शुभ माना गया है इस अंक को सफेद अथवा लाल रंग के वस्तर में लपेट कर मा लक्षमी का ध्यान करते हुए इसे धन रखने वाले स्थान पर रख देना चाहिए ध्यान रहे इस पंख पर किसी बाहरी व्यक्ति की द्रिष्टी नहीं पढ़नी चाहिए अन्यथा इसका प्रभाव नश्ठ हो जाता है कबूतर के पंख को तिजोरी में रखने से धन में कई गुना अधिक व्रिद्धी होती है अगर आप कर्ष से परेशान है अथवा आप कर्ष को चुका नहीं पा रहे हैं आपका धन किसी के पास लंबे समय से अटका पड़ा है तो कबूतर के तीन अंक लेकर इसे घर के यदि पती-पत्नी के बीच लड़ाई जगड़े होते रहते हैं तो कबूतर का एक पंख पती-पत्नी के बेडरुम में पूर्व दिशा के कोने में रख देना चाहिए इस उपाय से घर में शांती बनी रहेगी और पती-पत्नी में प्रेम और विश्वास बढ़ेगा शास को व्यवसाय के स्थल पर पत्रों के बीच में रखना बहुत उप्योग रहता है इससे व्यक्ति को सही निर्णय लेने की क्षमता प्राप्त होती है और सफलता मिलती है तो दोस्तों इस प्रकार से आप इन पक्षियों के पंखों का उप्योग अपने घर में कर सकते हैं दो